हेलो दोस्तों, आज एक और ट्रिक हम सीखते हैं Excel में How to create auto border in Excel यानि कि Excel में वैसे manually हम लोग data बनाते हैं तो उस पे border लगाने के लिए हम border option का use करते हैं और वहाँ से हम क्या करते हैं, outside का border क्या करते हैं, fill करते हैं बट आज हम automatic border कैसे आ जाता है अगर हम कुछ भी data fill करते हैं, data delete करते हैं तो automatic border जो होता हो remove कैसे हो जाता है इसे सीखते हैं आज की ट्रिक स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इस option का use करने के लिए आपको जितनी criteria में border चाहिए हो यानि कि जहां तक आप data लिखना चाहते हों वहां तक आप range क्या करेंगे select कर लेंगे यानि कि अगर आप पूरी seat में चाहते हैं तो पूरी seat आप select कर लेंगे मुझे इतनी में अगर मैं कुछ भी write करूँ या फिर delete करूँ तो वहां पर border क्या होना चाहिए अगर कुछ write करती हूँ तो border automatic आ जाना चाहिए जाएंगे उसके बाद use a formula to determine which sales of format इस last वाले option को लेंगे उसके बाद format values where this formula is true आप इस वाले option में क्या करेंगे एक को लिखेंगे उसके बाद इसमें से आप कोई भी excel ले लेंगे यहां से select कर लेंगे मैंने first वाली ही ले लिया उसके बाद क्या करेंगे less than and greater than उसके बाद double inverted, open and close उसके बाद करेना क्या है मुझे यहां पर जो dollar का symbol दिख रहा है इसे आपको हटाना होगा dollar के symbol को मैंने क्या कर दिया है हांसे remove कर दिया दोनो dollar के symbol को remove करेंगे उसके बाद क्या करेना होगा format वाले option पर क्लिक करेंगे यहां से outline यानि की border वाले option पर जाएंगे इसमें outline पर क्लिक करेंगे उसके बाद okay कर देंगे then okay अब देखिए दोस्तों अगर हम यहां पर कुछ भी लिखते हैं तो automatic क्या होता है यहां पर border आ जा रहा है मैंने यहां पर कुछ भी लिखने टाइप करने की कुछिस की इसके बाहर जहां मैंने इस formula का use नहीं किया वहां पर अगर हम कुछ लिखते हैं तो automatic border नहीं आ रहा है बट यहां पर जितनी criteria मैंने दी थी वहां पर अगर मैं कुछ भी टाइप करती हूँ तो वहां पर क्या हो जा रहा है बट आटोमेटिक आ जा रहा है अगर मैं इसमें से कुछ data को delete भी करती हूँ तो border क्या हो जाता है मैंने इसे delete कर दिया तो यहां से border क्या हो गया आटोमेटिक remove हो गया आसा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो